ताटा अपनी HBX Micro SUV को लॉंच करने वाला है मतलब यह है कि राइनो को प्रोडक्शन हाउस में देखा गया है और इस गाड़ी को बनाते है वक्त ताटा की इंस्प्रेशन थी राइनो आपको सो सकते है कि जब टाटा की इंस्प्रेशन राइनो है तो गाड़ी कितनी सॉलिड होने वाली है टाटा ने अपनी HBX को अटो एक्सपोर 2020 में दिखाया था और टाटा इसको जल्दी ही लॉंच करने वाला है HBX के स्टेरिम वील पे आप राइनो की एक फोटो भी देख सकते है और इसके इंटिएर ही बात करने तो इसके अंदर आपको आल्टो और नेक्सोन वाला साथ इंच कार टरचती मिलता है जो की इस सेगमेंट में बहस्ट है और इसके अंदर आपको आयरा कार इस गाड़ी में आपको अल्फा आर्क प्लैटमर मिलता है जो टाटा की आल्टो में आता है आल्टो इससके इन जादा नहीं तो साड़क तीन चार स्टार ही मिलते है तो भी ये गाड़ी अपने सेगमेंट की पहली ऐसी गाड़ी बन जाएगी इतना ज्यादा डिले क्यों होता जा रहा है कोई 90 की वजए से ये गाड़े काफ़ ज्यादा वेटिंग पिरिड में जाते जा रही है और इस गाड़ी कब लॉंच होगी ये अगस्त में या सेप्तमबर के एंड में लॉंच हो सकती है अब आप ये मान के चलो कि आपको ये गा सब्सक्राइब भीडियो में इस गाड़ी का बारे बताँ के साथ इसका सब्सक्राइब और इसका इस पेसिफिकिकिसन के बारे बताऊंगा क्योंकि ये विडियो बिलुकुल हटके होने वाली है वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेर भी कर देना, अगर इस गाड़े की लुक्स को देखें, तो बहुत यादा बहतर लगती है, जो मुझे लगता है, इसके सामने आपको दो पार्ट्स में लाइट्स मिल जाती है, हैरिर और सफारी की तरह है, और जो काफी ज्यादा मोटा है, इसके अंदर आपको ट्यागो वाला ही हर्मन का स्पीकर मिलता है, जो काफी ज्यादा बहतर है, उचार स्पीकर, चार ट्वीटर के साथ में, आप इसमें बहुत बढ़ी अवड़े गाने ही सुन सकते हो, इसकी साइट प्रफाइल को देखें, इसके साइट प्रफाइल में आपको 15-16 इंचे अलोई मिल जाएंगे, लेकिन साइट 15-16 के नहीं, 15 के ही मिल सकते है, टॉपेंट में, आपको इसमें मारूती वाला ही, शिफ्ट वाला डूर हेलर से देखें को मिल जाएगा, जो काफी बढ़िया वाद कूल लगता है, इस गाड़े का इंटियर काफी बढ़िया लगता है, इसमें आपको स्पेस काफी मिल आती है, काफी अच्छी लुक्स भी मिलती है, और साइट आपको इसमें रियर एसी वेंड्स ना मिले, तुकि ये गाड़ी थोड़ी सी छोटी है, आपको अगर घर्मी लग रही है, तो भी इस गाड़े किसे कंपर करें, के ये वन डवलो से, या इगनिस से, या मारूती की एस्परसो से, अभी तक इसका नाम और विसेली तरीके से लॉंच नहीं हुआ है, इसका नाम क्या होने वाला है, ताटा की HBX या फिर होरन बिल या ट्यमेरो, अभी कुछ नाम लीग न इसकी विर्थ होने वाली है, 1822 mm की, इसकी हाइट 1635 mm की होने वाली है, और इसका वील वेस है, वो होने वाला है, 2405 mm का, इसका ग्राउंड के लिए से आपको 185 mm का मिल जाता है, जो काफी या बैतर है, आप इससे थोड़ी बहुत आफ रोड़िंग भी कर सकते हैं, आप इस आप से, और आज की वीडियो में से इतना ही,